हेलो व्यूवर्स, आज मैं आप लोगों को बताऊंगी 34 inches princess cut blouse. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको ब्लाउज़ का लेंथ है 14 इंचेस, तो 14 इंचेस है तो हम एक इंच उसमें प्लस करके 15 इंचेस और एक इंच और प्लस करके 16 इंचेस पर मार्क करेंगे। इस तरीके से हम 15 और 16 इंचेस पर दो मार्क कर लेंगे, ठीक है। 15 इंचेस जो होगा वो बैक पार्ट के लिए होगा, ठीक है, और जो 16 इंचेस है वो फ्रंट पार्ट के लिए होगा। तो इस तरीके से आपको दो लाइन स्ट्रेट ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है। अब अब आपको चेस्ट देख लेना है कि देखिए यहाँ पे 8.5 इंच आएगा चेस्ट का फोर्थ पार्ट। यहाँ ऊपर की साइड आप देखिए हम शोल्डर का मार्किंग करेंगे, शोल्डर लेंगे 6 इंचेस और आर्महोल भी हम साढ़े छः इंच पर लेंगे। यहाँ पे आरमहोल साढ़े छः इंच, शोल्डर छः इंच लेंगे हम और इस तरीके से इसे स्क्वायर शेप बना लेंगे, देखिए आप, और इसे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके स्क्वायर शेप बना लेंगे। और स्क्वायर शेप बनाने के बाद आपको one inch front armhole के लिए और डेढ़ इंच बैक आरमहोल के लिए आपको इस तरीके से दो मार्क कर लेना है। और दो मार्क करने के बाद आपको नेक का मार्किंग करना है। नेक लेग का लेंथ का ब्रॉडनेस लेंगे हम थ्री इंचेस और उसका डीपनेस लेंगे यहाँ पे साढ़े छः इंच, ठीक है। और उसका या नीचे से भी तीन इंच पर इस तरीके से स्क्वायर शेप लगा लेना है आपको और इस तरीके से राउंड शेप दे देना है। और हाफ इंच का शोल्डर डाउन जो देते हैं वो दे देना है आपको, ठीक है। अब दोनों जो स्क्वायर शेप में जो आरमहोल की कटिंग हुई है वहाँ पे सेंटर पे आपको इस तरीके से मार्क करके हाफ इंच का राउंड शेप लगा लेना है इस तरीके से। जो डेढ़ इंच में मार्किंग किया था वो बैक आरमहोल के लिए था, ठीक है। अब जब हमने मार्क किया था उसे हम इस तरीके से कट कर लेंगे, देखिए। और जो फिफ्टीन इंचेस पर जब हमने मार्क किया था तो वही मार्क हम पीछे साइड भी करेंगे एक इंच ऊपर, ठीक है, क्योंकि ये सिक्सटीन इंचेस है तो बैक पार्ट का कटिंग करेंगे तो ये फिफ्टीन इंच इंचेस पर हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे और इसे कट कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा हो गया फ्रंट पार्ट और वो पिछला वाला हिस्सा होगा बैक पार्ट, ठीक है। इस तरीके से हम इसे दोनों पार्ट्स को अलग कर लेंगे। ये फ्रंट पार्ट है, ठीक है, और ये है ये बैक पार्ट है जिसमें का आरमहोल कट हो चुका है, ठीक है। अभी हमने चेस्ट को की मार्किंग करके कटिंग नहीं की है और जो नेक का ब्रॉडनेस हमने लिया था वही हम पीछे भी लेंगे और इसका डीपनेस लेंगे हम साढ़े दस इंच या दस इंच, आप जो भी चाहें उतना डीप रख सकते हैं। तो इस तरीके से नीचे से साढ़े तीन इंच पर हमने मार्क कर लिया है या तीन इंच भी कर सकते हैं यहाँ पे राउंड शेप लगाने के लिए। इस तरीके से राउंड शेप का मार्किंग करके कटिंग करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम चेस्ट का मार्किंग करेंगे साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच का हम यहाँ पे मार्जिन ले लेंगे, ठीक है। अब जो कमर का मार्किंग करेंगे हम अट्ठाईस इंच है तो सात इंच पर और एक इंच डॉट के लिए और डेढ़ इंच का मार्जिन लेकर के इस तरीके से आपको मार्क कर लेना है और इसे कट कर लेना है, ठीक है।
इस तरीके से आपको कट कर लेना है। और नेक के लिए ये बैक पार्ट पूरी तरीके से कट हो चुका है। अब हम फ्रंट पार्ट की की ओर चलते हैं। तो फ्रंट पार्ट में आपको इस तरीके से कट कर लेना है। यहाँ पे देखिए साढ़े दस इंच पर हम जो डाट है, जो डाट पॉइंट लगाएंगे साढ़े दस इंच पर, और फ्रंट साइड से आपको साढ़े तीन इंच पर मार्क कर लेना है ऑलमोस्ट थ्री पॉइंट फोर इंच, तो वही ऑलमोस्ट साढ़े तीन इंच पर मार्क कर लेना है। नीचे से भी आपको वही मार्क कर लेना है और दोनों लाइन को स्ट्रेट ड्रॉ कर लेनी है इस तरीके से। और डेढ़ डेढ़ इंच का दोनों साइड आपको मार्क कर लेना है। जो टक्स बनेगा वो दोनों साइड से डेढ़ डेढ़ इंच करके आप इस तरीके से मार्क कर लीजिए, ठीक है। देखिए आप इस तरीके से हमने मार्क कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए चेस्ट का मार्किंग करेंगे साढ़े आठ इंच पर, ठीक है। और यहाँ पे देखिए जो स्क्वायर शेप बना है वहाँ से एक जो कट लगता है उसके लिए हम इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लेंगे और दोनों साइड पॉइंट इंचेस का ये पॉइंट वन इंचेस का आपको इस तरीके से मार्क कर लेना है। इस तरीके से कटिंग करने से फ्रंट Armhole जो फुलान आती है वो नहीं आएगी, ठीक है। और साढ़े आठ इंच चेस्ट का और हाफ इंच वहाँ पे एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि एक्स्ट्रा कटिंग हो रहा है उसके लिए। और डेढ़ इंच का यहाँ पे मार्जिन लेना लेना है आपको। और नीचे साइड देखिए आप, नीचे साइड आपको सेवन इंचेस कमर के लिए ले लेना है, ठीक है। और डेढ़ इंचेस जो हमने डाट बनाया है डाट के लिए ले लेंगे डेढ़ इंचेस और डेढ़ इंच का आपको इस तरीके से मार्जिन ले लेना है, देखिए। और मार्जिन टू मार्जिन आपको मिला लेना है और स्ट्रेट लाइन इस तरीके से मार्जिन टू मार्जिन मिला लेना है और इसे कट कर लेना है आपको, ठीक है। और यहाँ पे देखिए जो सेंटर पे हमने मार्क किया था वहाँ से इस तरीके से ट्रायंगल का शेप दे देना है आपको, ठीक है। और इसे कट कर लेना है। इस तरीके से ट्रायंगल का शेप देने से ये होता है कि फ्रंट साइड में जब डाट बनाते हैं तो कपड़ा ऊपर चढ़ने लगता है, तो इस तरीके से कटिंग करने से वो नहीं चढ़ेगा, परफेक्ट फिटिंग में आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसे कट कर लेंगे। फ्रंट Armhole की भी हमने कटिंग कर ली है। देखिए सभी पार्ट्स कट हो चुके हैं। यहाँ पे बैक पार्ट फ्रंट पार्ट दोनों कट हो चुका है, ठीक है। अब हम इसे मेन फैब्रिक में कट करेंगे। बैक पार्ट जो होगा एज it is आपको वैसे ही कट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए डेढ़ इंच का इस तरीके से बेंड करना है आपको, ठीक है। और बेंड करके आपको चारों तरफ इस तरीके से मार्किंग कर लेनी है। देखिए आप आपको इस तरीके से जो शेप लगाया था नेक के हमने, उसी तरीके से आपको इस तरीके से मार्किंग कर लेना है। देखिए आप, अब जैसे कि आप फ्रंट साइड हुक बना वगैरह बनाते हैं तो इसमें मार्जिन लीजिए, अगर साइड जिप बनाते हैं या बैक हुक बनाते हैं तो मार्जिन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। सेंटर से ही वो एडजस्ट हो जाता है। तो ठीक है, तो इस तरीके से मैं फ्रंट साइड में हुक पट्टी लगाने वाली हूँ, इसलिए फ्रंट फ्रंट साइड कट करूँगी। इसके लिए मैंने हाफ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है यहाँ पे, ठीक है। और इसे हम इस तरीके से कट कर लेंगे। देखिए आप, और जो साइड पार्ट होता है उसे आप इस तरीके से रख लीजिए अस्तर के ऊपर और इस तरीके से चारों तरफ मार्क कर लीजिए। और मार्क करने के बाद एक साइड में आपको हाफ इंच का मार्जिन दे देना है इस तरीके से, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ठीक है। और आपको इसे कर लेना है कट। देखिए देखिए कट हो चुका है, सभी पार्ट्स कट हो चुके हैं, ठीक है। देखिए सभी पार्ट्स कट हो चुके हैं। मैंने बैक नेक जो है स्क्वायर शेप में बनाया है, बिकॉज़ बैक नेक में मैं डिज़ाइन बनाने वाली हूँ इसके लिए। <clears throat> अब आप देखिए जो फ्रंट पार्ट होता है, ये देखिए हमने दोनों पार्ट्स को अलग कर लिया है। फ्रंट साइड का जो सेंटर पार्ट था उसे हुक पट्टी वगैरह लगाने के लिए, और यहाँ पे देखिए जो मेन फैब्रिक और अस्तर दोनों का आपको इस तरीके से अटैच कर लेना है, ताकि सिलाई करते वक्त जो कोई सा भी फैब्रिक एक्स्ट्रा छोटा बड़ा ना हो, इसके लिए आपको इस तरीके से चिपका लेना है। देखिए आप, जैसे कि वीडियो में देख रहे हैं आप, आपको चारों तरफ इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है और चारों तरफ चारों तरफ सिलाई लगाने के बाद अच्छे से अटैच कर लेना है। उसी तरीके से साइड पार्ट को भी आपको इस तरीके से सिल लेना है, ठीक है। अब हम <clears throat> दोनों पार्ट्स को इस तरीके से जॉइंट करेंगे। आपको खींचते हुए जॉइंट नहीं करना है, नॉर्मल करना है, वरना एक छोटा छोटा बड़ा हो सकता है, तो इसलिए आप इस तरीके से स्टिच कीजिए। और उसके बाद पलटने के बाद इसके ऊपर आप एक सिलाई लगा लीजिए ताकि फिनिशिंग आए अच्छे से, ठीक है। तो इस तरीके से फिनिशिंग के लिए आप इस तरीके से स्टिच कर लीजिए। देखिए पफ कितने अच्छे तरीके से बन गया है। अब यहाँ पे देखिए हम लेंगे यहाँ पे ओरेप पट्टी, मैंने रेड कलर का ओरेप पट्टी यहाँ पे लिया है, ठीक है। और उसे हमने कुछ नहीं किया है, जस्ट उसे डबल फोल्ड कर लिया है यहाँ पे, और नीचे साइड हम इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। ये बहुत ही अच्छी सिलाई पाइपिंग बनती है इससे। इससे आपको रस्सी पाइपिंग वाली फीलिंग आएगी या रस्सी पाइपिंग की तरह ही दिखती है इस तरीके से पाइपिंग करने से। तो इस तरीके से हम डबल फोल्ड करके इसे पाइपिंग लगा लेंगे। देखिए आप, और इसे मोड़ने के बाद देखिए कितने फिनिशिंग के साथ ये पाइपिंग बन के रेडी होगा। आपको एक बार, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आप बहुत, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें की फिनिशिंग आती है और बहुत ही अच्छा लगता है। आपको इसमें रस्सी रस्सी पाइपिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए आप, कितने फिनिशिंग के साथ इसमें कितना प्यारा बन गया है ये पाइपिंग। हम दोनों साइड को इस तरीके से पाइपिंग कर लेंगे दोनों पार्ट्स को इस तरीके से। और एक साइड देखिए हमने काज और हुक पट्टी दोनों लगा ली है, ठीक है। अब, अब हम बैक पार्ट की ओर चलते हैं। तो बैक पार्ट में आपको एज it is जो नेक एरिया है उसको, उसमें आपको सिलाई लगानी है, ठीक है। आपको अस्तर और मेन फैब्रिक को इस तरीके से अटैच कर लेना है, ठीक है। और इसे आपको सिलाई लगा लेनी है। देखिए यहाँ पे ब्लाउज़ का जो बॉर्डर होता है, स्लीव्स का बॉर्डर होता है, उसे आपको इस तरीके से रिमूव कर लेना है। वहाँ पे साइड में छोटा पतला सा बॉर्डर और था, देखिए आप, उसे हम निकालेंगे। जो चौड़ा बॉर्डर है उसका हम यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे। देखिए आप इस तरीके से बॉर्डर को निकाल लीजिए। और आप देखिए एक हम ऑलमोस्ट ये टेन नौ साढ़े नौ इंच के आसपास का ये फैब्रिक है और इसका जो लेंथ होगा वो फाइव चार या पाँच इंच के आसपास का फैब्रिक है ये। तो दोनों साइड को आपको इस तरीके से मोड़ लेना है। देखिए जो साइड में जो बाट मोड़ते हैं उस तरीके से आपको मोड़ लेना है। इसकी लंबाई ऑलमोस्ट टेन इंच है और इसकी चौड़ाई जो है फाइव इंचेस के आसपास है। तो इस तरीके से आपको दोनों साइड मोड़ लेनी है, ठीक है। अब आप इस तरीके से दोनों साइड मोड़ने के बाद अब क्या करना है, इसका सेंटर पार्ट निकालना है आपको। चौक से इस तरीके से सेंटर पार्ट निकाल लेना है। अब आपको क्या करना है कि बीच में इस तरीके से छोटी-छोटी चुन्नट टाइप बनानी है आपको इस तरीके से, देखिए आप। और चुन्नट वगैरह बनाने के बाद आपको इसे बीच में सिलाई लगा लेनी है ताकि ये जो चुन्नट है वो निकले ना। इसके लिए इस तरीके से आपको इसे बांध लेना है अच्छे से। देखिए अब हम, अब हम क्या करेंगे कि इसे जो बैक पार्ट है उसके सेंटर में अटैच करेंगे। तो सबसे पहले आपको दोनों साइड हाफ हाफ इंच का मार्जिन देते हुए आपको इस तरीके से मार्क कर लेना है दोनों साइड इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से मार्क कर लेना है और इसके सेंटर में, इसके सेंटर में आपको इस, इसे इस तरीके से रख लेना है। रख देने के बाद आपको एक एक बार दोनों साइड सिलाई लगा देनी है चिपका करके। और सिलाई भी ऐसे लगानी है कि हल्का हल्का फ्रिल करते हुए आपको सिलाई लगानी है ताकि उसमें का फ्रिल इन्हेंस हो, ठीक है। तो इस तरीके से इसे सिल लेना है। इसमें भी इस साइड भी आपको हल्का छोटा छोटा फ्रिल बनाते हुए हल्का सा, ताकि पूरा फ्रिल नहीं बनाना है आपको, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं उसी तरीके से फ्रिल बनाना है, ठीक है। इस तरीके से आपको चिपका लेना है, जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने ब्लाउज़ का जो बॉर्डर लिया था उससे साइड में जहाँ पे मार्क किया है हमने, वहाँ पर आपको सिलाई लगानी है। देखिए आप इस तरीके से।
और इसमें जो साइड में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक दिख रहा है तो वो भी नहीं दिखेगा और बॉर्डर का स्लीव भी अच्छे से इसमें लग जाएगा, ठीक है। इस तरीके से दोनों साइड आपको वही करना है, वही प्रोसेस करके आपको अटैच कर लेना है बॉर्डर को, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, shoulder को अटैच करेंगे, ठीक है। इस तरीके से shoulder को अटैच करेंगे, फ्रंट पार्ट को अटैच करने के अटैच करेंगे, ठीक है। अब उसके बाद हम पाइपिंग लगाएंगे, ठीक है। बैक पार्ट में सीधे आपको पाइपिंग नहीं लगाना है, फ्रंट साइड को जोड़ करके आपको पाइपिंग लगाना है। इससे ये होगा कि जो shoulder में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक दिखता है वो नहीं दिखेगा और इस तरीके से पाइपिंग से बहुत फिनिशिंग के साथ पाइपिंग बनता है, ठीक है। अब आप देखिए वही डबल फोल्ड करके जिस तरीके से हमने नीचे साइड पाइपिंग की थी उसी तरीके से इसमें भी पाइपिंग कर रही हूँ मैं। इसे और एक पट्टी को डबल फोल्ड करके इसे अटैच किया है हमने, देखिए। और इस तरीके से चारों तरफ आपको और एक पट्टी को डबल फोल्ड करके अटैच कर लेना है और इसे इस तरीके से मोड़ करके पाइपिंग करनी है, देखिए। लेकिन आपको एक बात ध्यान देनी है कि जब आप पूरे पट्टी कट करते हैं तो डेढ़ इंच का की चौड़ाई लेते हैं तो लेकिन इसमें आप दो इंच के आसपास का चौड़ाई लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये फोल्ड होने वाला रहता है इसलिए कपड़ा कम पड़ सकता है, इसलिए दो इंच का चौड़ाई लेकर के आप इस तरीके से पाइपिंग बनाइए बहुत फिनिशिंग के साथ। अब ये नेक का पाइपिंग बनेगा, देखिए पूरे नेक का हमने पाइपिंग बना लिया है और नीचे साइड भी हमने पाइपिंग लगा ली है और सेंटर में एक स्टोन लगा लिया है। And thank you so much for watching this video.